नमस्कार, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Digital Bhavishya Program में नामांकन करने की प्रक्रिया बताएंगे। यह प्रोग्राम दो भागों में या दो प्रशिक्षणों में विभाजित किया गया है और दोनों ही प्रशिक्षणों में Chalklit ऐप पर सिर्फ शिक्षकों को ही एनरोल करना है। पहले भाग का नाम अंग्रेजी भाषा में है towards Digital Bhavishya with stream और हिंदी भाषा में इसका नाम है स्ट्रीम के साथ Digital Bhavishya की ओर। और दूसरा भाग है digital tools for Digital Bhavishya और हिंदी भाषा में ही इसका नाम होगा Digital Bhavishya के लिए डिजिटल टूल्स। ध्यान रहे, इस वीडियो द्वारा हम आपको पहले भाग में एनरोल करने की प्रक्रिया बताएंगे। नामांकन करने से पहले सभी शिक्षकों को कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले ये कि जब शिक्षक इस प्रोग्राम का पहला भाग कर रहे होंगे, उस दौरान उन्हें अपनी कक्षा के बच्चों को डिजिटल वेबसाइट पर साइन अप करवाना अनिवार्य होगा और इस वेबसाइट का लिंक आपको Digital Bhavishya Program के पहले भाग के मॉड्यूल तीन से मिल जाएगा। इसके बाद शिक्षकों को दूसरे प्रशिक्षण या दूसरे भाग के लिए भी नामांकन करना होगा, जो कि तभी हो पाएगा जब आपके बच्चों की टीम्स में से कम से कम एक टीम ने वेबसाइट पर पाँच गतिविधियों को पूरा कर लिया होगा और दोनों ट्रेनिंग समाप्त करने के बाद ही आपको प्रमाण पत्र दिया जाएगा। चलिए अब नामांकन करने की प्रक्रिया को समझते हैं। सबसे पहले Chalklit ऐप ओपन कीजिए और स्क्रीन पर दिख रहे click here to enrol for a new training पर क्लिक कीजिए। अब स्क्रीन पर दिख रहे नीले रंग के एरो पर क्लिक करके विभिन्न ट्रेनिंग कार्ड्स में से Digital Bhavishya का ट्रेनिंग कार्ड ढूंढिए। अगर आप अंग्रेज़ी भाषा वाली ट्रेनिंग में एनरोल करना चाहते हैं तो इसका नाम होगा towards Digital Bhavishya with stream और अगर यही प्रशिक्षण आपको हिंदी भाषा में करनी होगी तो इसका नाम होगा स्ट्रीम के साथ Digital Bhavishya की ओर। उदाहरण के तौर पर मैं हिंदी भाषा वाली ट्रेनिंग में नामांकन करना चाहती हूँ, जिसका नाम है स्ट्रीम के साथ Digital Bhavishya की ओर। अब एनरोल या नामांकन बटन पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आपके सामने एनरोलमेंट फॉर्म खुलेगा। यहाँ आपको मांगी हुई सभी जानकारी भरना अनिवार्य है। जानकारी भरने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ आपको Access Code एंटर करना है। ध्यान रहे, जैसा कि हमने आपको बताया है कि यह ट्रेनिंग दो भाषाओं में उपलब्ध है, इसलिए Access Code भी दोनों के अलग-अलग होंगे। अगर मैं हिंदी भाषा वाली ट्रेनिंग में एनरोल कर रही हूँ तो इसका Access Code होगा D I G I T A L H और यहीं अगर आप अंग्रेज़ी भाषा में एनरोल करना चाहते हो तो उसका Access Code होगा D I G I T A L E. Access code enter करने के बाद ओके पर क्लिक कीजिए।
इसके बाद आपको स्क्रीन पर यह मैसेज नज़र आएगा, जिसका मतलब है कि आपकी नामांकन करने की प्रक्रिया।